यह Virtual University की Midterm की Solve Subjective Questions Series की वीडियो है, Complete Series चैनल के उपर अप्लोड की जा रही है और आजकी वीडियो के अंदर आपको EDU 505 के Midterm के कुछ Solve Subjective Questions करवाई जा रहे हैं इसमें सबसे पहले हैं Right Role of HEC, HEC का Role जो है वो आपने लिखना है सो हेसी का जो एक इंपोर्टेंट रोल है सेक्टर के अंदर और यह जो इसको फॉर्म किया गया था 2001 और जो फॉर्ण किया गया था 2002 में आपके हैंडाउट में दिखावा है सो कमिशन जो यह जो बनाया गया तो इसने सिग्निफिकेंट कॉंट्रिबिशन की जो इंप्रूफमेंट थी इसके कंट्री के अंदर इंक्लूडिंग जिसमें बलुजिस्तान भी शामिल था और इस्पेशली जो अल्ली एयर्स थे इसके 2005-06 था तक तो उसमें बहुत अच्छ सा कॉंट्रिबिशन रहा था है उसके बाद कुछ थोड़ा हम कह सकते हैं डिकलाइन आया है और आता गया है उसके बाद यह कि एचिसी रिस्पॉंसिबल है नेशनल स्टेंडर्स के लिए प्रवाइड कता है ग्रैंड्स यूनिवस्टी स्कॉर गाइड भी कता है जो पॉलि एक्टिविटी है और बैनिफिट कती है एक इंडिविजियल को या पर सुसाइटी को ऐसा होल और बाई एजुकेशन का हमारी जो हो इन्टेंड होती है कि हम लेकर रहे हैं सर्टेंड डिजरेबल चेंजेस स्टुडेंट्स के अंदर माइक्रों बैक्रों लेवल दोनों के पर एजुकेशन एक कॉंशियस एफोर्ड है इसका जोए डिफिनेट एम्स और अब्जेक्टिव हैं और एजुकेशन बगर किसी एम के मिनिंगलेस है इसके बार यह के राइट ब्रीफली लिखें इन सर्वेस एटीचर ट्रेनिंग के बारे में सो प्रोविजिनल इंस्टि इन सर्वाइमेंट है फंड किया है इन ट्रेनिंग स्को उसके बाद यह के ब्रीफली तोर पर लिखें डाइनमिक यह बारे में जो एम है एजुकेशन का वह चींज हो चुका है टाइम टु टाइम अगर हम वक्त के साथ देखें जैसे कि लाइफ चींज होती है वक्त के उसके बाद यह कि explain करें बलूचस्तान एडूकेशन फांडेशन को बलूचस्तान एडूकेशन जो फांडेशन नहीं सपोर्ट करती है कम्यूनिटी को और जो प्राइवेट स्कूल है उनको जो एक पबलिक का प्राइवेट पार्टनर्शिप प्रॉसेस के थूँ और इसको ज और इसने फांडेशन ने डेवलप भी किए कम्यूनिटी स्कूल एरियास में जहां पर कोई स्कूल ही नहीं देशतरे से और अगर हम देखें तो 632 ऐसे स्कूल फंक्शन करते हैं प्रोविंस के अंदर तो यह थी आज की वीडियो आपको अगर इस बार में कोई कुछ से ने पसकता है इस बार रा किन स्कूल एकड़को आपका पर कुछ स्कूल एक्ड़कर एकस्वार्ण दूस्रदी प्रणां